रानी मुखर जी हिंडी फिल्मों की एक प्रसित अभिनेत्री हैं। 2005 में वे बॉलिवुड के शीर्ष दस शक्तिशाली लोगों में सिर्फ एक महिला थी। रानी ही एक ऐसी अभिनेत्री है जिसे फिल्म फिय ने तीन साल लगातार 2004-2006 वॉलिवुड की शीर्ष अभिनेत्री गोशित किया। रानी समाज सेवा के कामों में बहुत सक्रिय रहती हैं और उन्होंने बहुत सारी संस्थाओं के लिए चंदा एकठा किया है। उन्होंने दो विश्व टूर में हिस्सा लिया है जहां बॉलिवुड के और सितारों के साथ उन्होंने स्टेज शो में दर्शकों की सामने प्रदर्शन किया। अपने पहले टूर में वे आमिर खान, एश्वर्या राय बच्चन, अक्षे खन्ना और ट्विंकल खन्ना के साथ थी और दूसरे में शाहुत खान, स्यापली खान, प्रीती जिंटा, अर्जुन रामपाल और प्रियंका चोपड़ा के साथ देखी। 2005 में उन्हें बॉलिवुड की तरफ से पाकिस्तान के राश्टपती परवेज मुशर्व के साथ खाने पर न्योता दिया गया। 2006 में उन्हें ब पिता राम मुखर जी मिर्देशक रह चुके हैं और उनकी माई गायक है। उनका भाई राजा भी फिल्म निर्देशक हैं। अभिनेत्री का जोवम उनकी रिष्टेदार है। राणी मुखर जी ने अपने फिल्मी करिय की शुरुआत राजा की आईगी बाराथ से पिल्म आफिस पर नाकाम रही इस से पहले उन्हें अपने पिता की बंगाली फिल्म बेर फूर 1992 में एक छोटा किरदार करने को मिला था उनके पारिवारिक मित्र सलीम अक्तर ने आगले लग जा 1994 में उन्हें रोड दिया था जिसे रानी के पिता ने ठुकरा दिया था जिसके बार व फिल्म कुछ खास सफल नहीं रही पर आतिक्या खंडाल गाने ने उन्हें दर्शकों का चहेता बना दिया उनकी पहली बड़ी सफल पर वे ज्यादा सफल नहीं रही उनकी अगलेisia फिल्में बादल चोरी चोरी चुपके चुपके और मुझसे दोस्ती करोगे। कुछ खास कमाल नहीं कर पाई पर साथ ही उन्हें ये अश्राज बैनर के टेली फिल्म करने का मौका जरूर मिला। उनकी अग्ली सफल फिल्म रही विवे कोबरोई के साथ साथ या दो हजार दो जिसके लिए उन्हें फिल्म फे पुरसकार भी मिला। उन्हें अग्ली सफलता के लिए लंबा इंतजार करना पड़ा जो उन्हें मिली मनेरतनम की फिल्म ये वाक्त से। उन्हें अपने किरदार के लिए दूसरा फिल्म पे पुरसकार मिला। उनकी अगली फिल्में हम तुम, वीर्जारा, बंटी और बबली, और ब्लैक, बड़ी सफल रही और उन्हें बॉलीवूर्ड की शीर्श अबिनेत्रियों में जगह मिली। 204-206 का दौर उनके लिए सुनहरा दौर रहा। फिल्म बलैक से उन्होंने अपने अबने का एक शक्तिशाली परिमान लिया जहां उन्हें एक अंधी बहरी लड़की का किरदार करने को मिला। रानी ने फिल्म निर्माता आदित्य चोपड़ा से शादी की है, दोनों की एक बेटी ही है, दो, रानी का जन मुखर्जी समर्थ परिवार में हुआ था, जहां कई सारे लोग फिल्म इंडस्ट्री से तालुक रखते थे, उनके पिता राम मुखर्जी एक फिल्म डाइरेक तीन, मशहूर डाइरेक्टर रयान मुखर्जी और अभिनेत्री का जो भी रानी के चचेरे भाई वहन है, चार, रानी ने अपनी मा के कहने पर अपने फिल्मी करिया की शुरुआत 1996 की अपने पिता के द्वारा बनाई गई बंगाली फिल्म बियर फूल से की, बाद में यह फिल्म हिंदी में, राजा की आएगी बारात के नाम से बनाई गई जिसमें रानी ने मुख्यब भूमिका निभाए, पांच, रानी ने 1998 में आमिर खान के साथ विक्रम भड की फिल्म गुलम की थी जिसमें उनके किर्दार को काफी सरहना मिली थी,